मैं प्रतिग्या करता हूँ कि मैं भारत के विधान का वफादार रहूँगा चाहे इसमें मुझे अपना जीवन भी बलिदान करना पड़े आपकी अपनी सुविधा, आराम और सुरक्षा, हमेशा और हर बार आखिर में आते हैं नमस्कार जे देशा साथी लढ़ले ते आमर हुतात में जाले सोडीले सर्व घरदार, सोडीला सुखी संसार, जोती समझीवन जगले ते आमर हुतात में जाले मंडली, 117 चालीसला भारताला स्वातंत्रे मिलाला या भारतिय स्वातंत्रे लढ़या मधे आनेकांधनी आपलिया प्राणांची आहुती दिली बलिदान दिल पन स्वातंत्रे में कदाची त्यापेक्षा जासता उगड़ा है स्वातंत्रे टिक उण आणि त्यासाठी आपली भारतिय सेना कायम कारियरत अस्ते भारताला स्वातंत्रे मिलाले नंतर भारताला तीन महत्वाचा युद्धन न तोंड्या वलागल आति रेकी कारवायास आतत्यान चालू अस्ता घुसकोरी चालू अस्ते आशावलेला भारतिय सेनेचा प्रत्यक सैनिक, प्रत्यक अधिकारी हा अपल्या डोल्या मधे तेल घालून भारतिय सिमानचा रक्षन करत अस्तो मनुनाच साथ डिसेंबर हा दिवस सशस्त्र सेना ध्वजदी नमनुन साजरा केला जातो अर्थात आम फोर्सेस फ्लैग डे या दिनाचा नेमक अउचित्य काया है, महत्व काया है कि वा सामान्ध्य नागरिकाननी सेने प्रत्य काय केला पाई जे या सग्या विश्याची चर्चा करने साथी आज अपन या खास कारेक्रमाच आयोजन केलेला है आणि आपल्या स्टूडियो मधे खास व्यक्तिला आमंत्रित केलेला है ब्रिगेडियर प्रशान्त शेवडे यानना सर नमस्कार या कारेक्रमा मधे आपला मनप पुर्वक स्वागत ब्रिगेडियर शेवडे हेगेली 35 वर्ष भारतिय सेने मधे कारियर रता है आने एक वरिष्ठ पदान वर त्यानी काम केलेला है काश्मिर मधे आनी लडाक मधे जिते भवगोलिक परिस्थिती आत्यंत प्रतिकूल अस्ते आशाहिती काणी त्यानी आपला योगदान दिलेला है लडाक मधे 2003 ते 2005 या वेलेत त्यानी आपले रेजिमेंट्चा नेत्रूत्व केलेला है नियंत्रन रेशेवर काश्मिर मधे त्यानी आपकी कामगीरी बजाव लेली आहे 2008 ते 2013 मधे सरामाला आतिशे अभिमान आहे भारतिय सेनेचा आणी आपन द्वजदीनाची महित्ती घेना साथी या कारेक्रमाचा आयोजन केलेले माला पहिलास प्रश्न सरा अपलेला आसा विचारावासा वट्तो कि भारतिय सेना ही आखंड अपने देशे चा सेवे साथी कारियरत आहे तर ही सेना ही नेम की कसा काम करते कोंड कोंट या भौगोलिक परिस्थिती मदे काम करते और या सेने चे महत्वाचे विभाग कोंटे आहे सर्वा प्रथम आपन भार्ता चा नकाशा बगोयां नौर्थ मदे हाय अल्टिटूड मजे पहाड उच्च तुंग पहाड आहे बरफाच्छादित पहाड आहे तिथे आपन जर वेस्ट कड़े भहितलत तर तिथे रेगिस्तान आहे वालवंट आहे तिथे नौर्थ इस्ट क जिवां आपले ट्रेनिंग हे तो तो त्याला या सर्व एन्वाइवेंट मदे काम काया रहा त्याला त्यार करावा लागता है जर नौर्थ मदे माइनस 40 डिग्रीज आणि वेस्ट मदे प्लस 40 डिग्रीज चा वर्ती टेंपरेचर आहे तहे वीर सैनिक आपली ड्यूटी बजाबता ना पूर्ना मजबूटी नहीं, पूर्ना कमिट्मेंट नए Hopla Jya aэ टि ड्यूटी वेवस्ति पार पार तर अपल्यालार्या सरवा पर्थंस अपल्यालाहे एनलेसिस करने जरूरिण आहे किया देशाला सश्यस्त्र से ने मदे काय काय है होए है सरवप्रत्थाँ अप्लयाला आर्मी नैवी अनी एयर फोर्स लेज तीन जे अंगे तो है भारता च्ये जiqu pourquoi शश्यर्श्तर सेने के पाठ़ है लिए शोली से आथी खड़तर ट्रेनिंग करून मग ते अपले अपले ड्यूटी साथी वेग्वयर भागात डिप्लाई के लिए जाताता तो यह लोकान अपले जवान आनना अपली ड्यूटी करताना दोन प्रकार चा चैलेंजेंदा सामना देवाला पहला एक युद्ध युद्धा सार की situation अग दूसरा counter-insurgency operations जैसे आपन काश्मीर मदेवक्तों की जितने insurgency आहे तीथे तुद्धा आपली भारतीय से ना डिप्लाईड आहे तो यह दुनी कार्या करताना त्याना वेग्वयर गा प्रकार चै फिजिकल त्रास होटाता ज़र बुलेट शॉट वुन्स आर्टिलरी फा बरोबर है अनि ते डिसेबल हो शक्तात अनि त्याना आर्मी मन रिटार केलेजाता यह व्याब यति रिकता एक युद्धा सार के सिचुएशन मदे जिमा तो शत्रुवर्ति वार करता हो आपली वीरता दाखोता हो त्या वेला प्राणाची आहोती सुद्धा द्यावी ला प्राप्त जालेले जवान जी आहे तो अनि जी डिसेबल जवान आहे त यांचा प्रती आपली जी आहे भारती आपली आपली कमीटमेंट आहे त्याचा रिलेशन में आपन आउनफोर्सेस फ्लाग विटे पदल बोल याँ हो सर ये तुमी अगदी फार महत्वाची भूमीका सांगितली कि किती प्रतिकूल आशा भाउगोलिक परिस्थिती मधे अपला सैनिक हां काम करतास्तो खर खर अगदी उन्हाने तापलेल वालवंट असेल कि या बरफाच्छा दी चिखर असेल सगली कडे त्याला शारीरिक आणी मानसिक सामर्थ्य कंखर पना टिकवून ठेवन हे फार महत्वाचा है पन सर मारा असवाट कि केवर युद्ध लड़न कि मां सीमे वर रक्षन करन भारतिय सीमेच ये एकच काम नाई है तो यह चा व्यतिरिक्त भारतिय सेना प्रशासनानी जर मदत मागितली तर आपत बजावाईला पुढ़े जातासते तर त्या बद्दल हमाला जाणून घेला उड़े भारतिय सेना जे है तैंची डिप्लाइमेंट ड्यूटी करना ची एक तर फील्ड एरिया जासतात आनी दूसरा पीस ताइम असतात तर फील्ड एरिया मदे जा है ते एक्चुली जाती नैच्रल केलमिटी मंजे नैसर की विपदा जवाई एती है फ्लड्स कि वाँ भूकंप कि वहाँ दुसरा कुछले प्रकाची नैसर की विपदा जाली ता त्यार रेला सिविल अड्मिनिस्टेशन है आर्मिला कि वहाँ डिफेंस पोर्स ना बोला ता मददीला तो त आर्मिला रेला भूकंप जाला तैचा नंतर इते महराष्ट में फ्लड्स आलेत तो साथ इंडिया चिन्नाई में फ्लड्स आलेत यह सगया सिचुएशन में आर्मी एर फोर्स और नेवी यहां चा फ़ार मोठा रोल होता है तो देशा रक्षन करना और देशा वरती यह अन देशा चा सेवेता है अगदी तो सीमे वर आसेल सरहत्दी वर आसेल रक्षन करत नाई तर अपत्याली तर देशांचा बांधवान ना वाचवने सथी पूढे आसेल भारतीय सेणिक हा कायम अपले करतव यह ततपर तेनी बजावत असतो आसा मनायला हरकत ने अमाला फार अ अभीमा नहें या भारतीय सेने चा आणि भारतीय सेने चा आणि भारतीय सेनिकान चा तर ज्याजा वेलेला अपन भारतीय सेने चा द्वज बगतो अमी नेमी बगतो पड़ा माला जानून घेला अवडेल सर तुम चा कड़ून की भारतीय सेने चा द्वज आमाला नेमका का आर्मी सर्विस के रेप्रेंटेशन हैने आर्मी से एर फोर्स एंचे की सिंदल जाये ते इंटेग्रेट करून तेचा वर ती लाव ले लिया है तुछ पुड़े जा जाए वड़ेला हमी भारतिया सेने चा ध्वज बगु तया वड़ेला तीन ही सेनां से एकत्री करण तेचा वर अपलेला बगहला मेरता अपमेला लक्षा थी जात पात दर्म संप्रादायfendim पने लड़ाईला जात이면 ते मुंझे सेनिक धर्म तygालेते के हहां अक्धि बेरीवारोग। भार चान श्रमाहिती दिलेक, अपन साक डिसेमबर हा昨ी साजरदीन मुलूना कर तो तो त्र छी साजरदीन का साजरदीन करा वशा कधी वाटला? आनि का साजरदीन करा वशा वटला? तेचा मागे क searcheed वदैश होता है?। एकुन शे एकुन पन्नास, 1949 मदे, अन्फोसेस फ्लैग दे, हाँ अचा सेलिब्रेशन जी है, शूरू किया लगे लागे लागे, यह अचा मागे कारण काया है, है अपले ला बगाला पाईजे, जेवा एक वीर योद्धा अपले देशा साथी लड़तो, त्या वेला, त्या परिवार मागे आए, ठीक है न, त्यान सा करता पुरुज जो आए, तो त्या नी घमावला है, त्या परिवार सा रक्षिन करना है, त्या परिवार ना एक ओनरेबल एक लाइफ देना ही अपले देशा ची जिम्मेदारी ठरते, यह चा व्यती रिखता है, कुनाला जर इज जाले आए, लिम्स खराब जाले आए, कुनाचे पाय खराब जाले आए, हात उडाले लाहे, यह चाह मदे, त्या जे सहने कहा है, ते डिसेबल सोल्जर्स यह केटेगरी मने यह ता, अपंगत्व तयानना यह ता, तर अपनी रिस्पॉंसिबिलिटी जे वीर गती प्राप् यह वीर नारी, यह वेती रिकते जे डिसेबल जाले लिया है, ती बाहर काम करू शकत नहीं, पर त्याननी काम, देश सेवे साथी जे काम करता ना त्यानना आप पंगत्वा ले लाहे, तर त्यानना आप लेला एक वेगरी ट्रीटमेंट वेलफेर स्कीम्स होगरे आप लेल जवान जो आए खुब यंग एज मदे दातो, त्याचा वह जे आए खुब अधा त्याचे रिस्पॉंसिबिटिया सता, मुला लहान असता, ती जिन्नेदारी पार पाणने साथी त्याला अजू मदब मियाल ता एक चंगली कुष्ट है, त्या करता, सेंट्रल यान चा फार मुठा योगदान अचा मदे आए, ता केंद्रिया सैनिक बोर्ड अनि राज्य सैनिक बोर्ड ये दोन बोर्ड आहे जहे प्रोसेस पुड़े ही हेता, त्याचा करता, आम्ड पोर्सेस फ्लैग डे फंड, हाँ एक गवर्मेंट सा फंड आहे, अनि या फंड ऑनोरेबल रक्षामंत्री आँ हांनी स्टेट महिनरी, गवर्मेंट मात्ता, अनि कारेक्रम रभा ओता सा फंड रावता सा, ऑपनग साले हां when you're a आणि पुनर वसन आचा काम, हे केल जात, या माध्यमात न आसा अपलेला मंडला पाई जे, पन आता मला आठाव ते सरिया निमितन एक आठवन सांगा विशी वाट्टे कि आमी जेमा शालेत होतो, त्या वडेला या साथ डिसेंबर या दिऊशी भारतिया सेनेचा जेंडा हा जेंडा अभिमाना चातिवर मिरवाईचे, तर आता तशी जेंडरे विक्रीकी मा अचा तशी पद्धत असेल नसेल, आता कोंट या पद्धत हीन, नेमके त्यांचा परेंथा अपन पोच तो जेंडरिया सेनिक बोर्ड जो आहे, तैंचे वेबसाइट अनि अकाउंट डीटेल वगरे अवेलेबल आहेद, ते ऑथराइज़ एंटिटी है तो कलेक्ट दी फंद्स, अनि हे फंद्स अग्दी करेक्टली अकाउंट फोर होता, अनि एतन ते रिस्पॉंसिबल मैनर मधे, के अनि हेतन अनि काने प्लान किया लोगों पांवराफास हो सेनिक योजान प्लान वजता होता हिनौ उमान इंटी साना ने में त। शित्पॉंस अनि हिंचा प्लान फेंग करने सब्स्क्य को आगेदागा़ है थे यंःफद्स इंके उचा मित्स है कैक्शा यान गर्जाहे हैया योगदान, सेने चा या, अपंग पुनर scrap वसानि खल्यान कामा मजेके राई चाहें। मच्का स्क्रीन वछ आपनें देज़े मैं अदर्माराली कि वेपसाइट था स्क्रीन वछ अपनम क्यों.. आपलेला सर्वान नामी मुद्धामुन आवाहन करू इच्छी ते कि साथ डिसेंबर या दिवसाचा आउचित्य सादून आपलेया सेनेला आणी त्यांचा या जवाना आपन नकीच हा अर्थिक हतभार लावुशक्तो आपलेया स्क्रीन वर जे अड्रेस दिसता है कि मां जी माहिती आधिकरूत माहिती दिसता है त्याचा आपन जरूर लाब घ्यावा। कि अडिक पढ़बडा शिवाए तो पुढे काहिच करू शकत नहीं। त्याम बडेया कुटूमबा चा महत्व या कुटूमबा चा अधार हा त्याला असतो तर तो जिवाभी वीरगति प्राप्त होतो तो जिवा रहतात माह उतो शहीद होतो त्या आवड़ेला या Central Government जिया है तेंचा तरफे pension ची arrangement देले लिया है याद व्यतिरिक तो State Government शुदा भीए schemes जिया है ते राबावतात जाचा मदे वी नारीजना employment ठीक है और तेंचा support जी तेंचे dependence आए तैना education मदे support अचे भरपूर schemes जिया है तो आपले government नी launch के लिया है आपला है armed forces flag defund है कि in addition to existing scheme मदे तेना एक मदत भनून कामी है ते सर आपन मंदला ते अगदी बोरोबर है मंदली मला सवाट्टा आपन आपले घरा मदे सुरक्षी तस्तो ते केवल सीमे वर प्रतेक सैनिक आपले डोलया मदे तेल घलुन पहारा दे तस्तो आपली रक्षन करतास्तो आपले सवरक्षन करतास्तो ते आए एकाच कारणानी आपन आपले घरा मदे सुरक्षी तस्तो मणूनाज सेना आपले करताव्य करती चे शासन आपले करताव्य करता चाहे पन एक सामान्य नागरीक मणून सर्माला एक प्रश्ण यह निमित्त टह तुम्हाला वीचारावा सवाट्टो कि उड़हां कारकीरदी मदे लडाक सर्ख्या, काश्मीर सर्ख्या जिते भउगोलिक परिस्थिती आथ्यमत प्रतिकूल है आशा ठीकाणी अपन काम केलत, आशा ठीकाणी आपले देशाचा रक्षन केलत, देशाचा सीमान चा रक्षन केलत, तिथे आसताना, आणी तिथे सहीनिकांचा नेत्रुत्व करताना, तुम्हाला आसे काई वेगड़े आनुभवाले कि जे तुम्हा लक्षात रहेले तुम्हाला दोन हजार तीन ते पाच या पीरेड मदले एक दोन एक्सपीरियन्स हांगतु। लदाग जे आहे ते अबाट अक्रा हजार फुटा चा हाइट वरती आहें, एवरेज, लेचा एरिया है अपले जवान जे आहे ते लेचे हेड़कोर्टर पासून लाइन अफ कंट्रोल परेंत अनी लाइन अफ एक्ट्रोल कंट्रोल इत्थे सगी कड़े डिपलाइड आहेत। तर यहांचिया हाइट्स स्याचिन ग्लेशर सुधा या एरिया मदे परता। तर यहाचिन ग्लेशर मंजे एक हाय एल्टिटूड बैटलफिल्ड तेला मनतात। आनि तिथे हाइट्स बावी सजार तेवी सजार या हाइट वरती आपले जवान जे आहेत। तिथे टेंप्रेचर जवाज़ा माइनस 40 चा आसपास जातात। तिथे ग्लेशर आहेत, तिथे क्रिवासेस आहेत, तिथे अवलांचेस ची भीती आहेत। त अत्यनते चैलेंग आशा एंवाइमेंट मदे आपले वीर जवान जे आहेत आपनी डूटी देता। तिथे डूटी देतानना त्यानना दोन फ्रेंट वरती लड़ाई करावी लगते। पहला एंवाइमेंट, अनफर्गीविंग एंवाइमेंट अत्यनत प्रतिकूल असा वाता वरानी। अनि दूसरा एनिमी। शत्रु बरबर ही लड़ाईचा है, हंटेस बर और प्रतिकूल वाता वरानाशा ही लड़ादेचा है। तर यह जे फेस जिवां हे करतात। तो त्या वेला तीनची तयारी कशी के लिए जाते हैं कि त्यानना तीन स्टेज एक्लिमाटाईशन ची करावी लगते है। पहले स्टेजला 9000 ते 101000 तेचा अधनता 12, तेचा अधनता अट्रा तर फाइनली तेनना बिलेशेर में बेस्केम में ट्रेणिंग करूँल मग तेनना वरति डिप्लोई केलाईशन जाते हैं। तर तो ते ओक्सिजन के कमी तेचा मुळे काही काही जवानाना ना। जो किती जरी fit है किती जरी training जाले तरीपन oxygen चा कबी हो ले कहीं ना कहीं, प्रॉब्लम सुरू हता है है पो एक आहे, है अल्टीटूट पल्मिनरी इडिमा जैते हैं लंगज मने पाणी साथ तर, ठीक है नेटन वर्ती कि तरह पिलामно हूं, होकि अधुटी रुप которых सणीबली यारिया चल्भ्लियन्स होता है, तरश्या थी थन्डि द्bokो प्म सब्कूल कि हुए भूट खोगी यह भेट आया अरिया में चल्भ्लियन्स होता हैूंर चल्भ्लियन्स नेहें हैं होते हैं और फ्रोस्बाइट नंतर थोड़ा गैंग्रीन वगर सेट जाल आते हैं तो मैं तो बोटर त्याला गमावे लागता है मैं जे तो बधिर पना बर्फा नियों तो बर्फा दौश जाला मनता है अनि मन अंतर काई बड़ेल तो बहा कापून काड़ाला तो गैंग्रीन जाला तो जरी त्यांची एवैक्वेशन प्रोसेस से सब्सक्राइट सब्सक्राइट कदी-कदी वेदर खरा बस तो हेलिकॉप्टर जाओन अनुशकत नहीं तो त्या वेला आशे कॉंप्लिकेशन देता तो कहीं न कहीं चोटी मोटी डिसाबिलीटी होते होड़े डिफिकल्ड एन्वाइमेंट में ते रहाता कानन चा बप्ती तो अपन कैतरी सांगतो तो कानन ना कैतरा सूशक तो कानन ना अशा है कि जर आठी शेलिंग असल लाइन अफ कंट्रोल चाती थे तर आठी शेलिंग जहां आपने जहाल पास बंकर चा आसपास होते तर त्या वेला इत्यास आवाज जासती असतो कि त्या चाना में बधीर पना याची बहरे पना युशक तो एक जवान जहां हे चोटी मुटी डिसाबलीटी तो घ्यून पर दे तो आणि महां हे मुणूं वी सेटल्मेंट हे महत्वाचा ये जहां है स्वातंत्रवीर सावरकरांची एक ओल आठावते सरी थे तुझा साथी मरण ते जनन तुझा वीन जनन ते मरण अधिवर अधिवर मजे देशा साथी कोंट्या परिस्थितिला तोंड्यावल लगत या सैनिकान ना हे तुमच्या कड़ना आएकल्यावर जानावत तुम्ही सेना ही कायम अशा पद्धतीनी काम करत असते। मागे तैंचा उरलेल्या कुटुम्बा साथी तैंचा कल्याणा साथी अपन आर्थिक सहाई देनगी स्वरुपात नक्कीच केला पाईजे। अपन फार कई करू शकत नहीं पन आपला खारीचा छोटा सा वाटा अपन या निमित्तानी उचलला पाईजे। साथ डिसेंबर हाजो सशस्त्र सेनेचा द्वजदीन मनुन साजरा केला जातो। मला असा वहत्त्र सर कि भारतीय सेना आणी सामान्य नाग्रीक यानना जोडना रहा दुवाए। हायक चेतु आहे। त्यानच्यातल भावनिक नाटत बलकरणा रहा दिवसे। असा मालावाट आणि या दिवसाचा निमित्तानी भारतिय सेनेचा मनोबल कायास्त भारतिय सेना नेमकी कशा परिस्थीतिला तोंडेते आणि द्वजा दिन मंजे नेमका काया याची आत्यांत सुन्दर आणि मार्गदर्शक अशिम हैती आमाला दिलित त्या बद्दल में द्वजा दूरदर्शन चावतिन मनप पूर्वक आभार मानते जय हिन सर जय हिन कर दो दो, हमाने दूर आत्याऊ हुआ हुआ है